So hello everyone, I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. Uh, so agriculture optional की this is class uh, fourth, and in this class we will try to understand Johansen uh, uh, Johansen Pure Line Theory. Okay, so ये क्वेश्चन जो है डायरेक्ट आपके लिए फ्रेम होता है, सर्टन जो ब्रीफ एस्पेक्ट है we are going to discuss about it. ये जो टॉपिक है बहुत बार पूछा गया अगर आप agriculture optional की बात करेंगे, और this topic is related with paper, uh, paper 2। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जब हम लोग प्लांट ब्रीडिंग पढ़ते हैं, प्लांट ब्रीडिंग में there is one section called, called as selection. तो सिलेक्शन के अंदर ये जोहानसन, uh, जो प्योर लाइन थ्योरी है उसको हम लोग पढ़ते हैं। तो इसमें डायरेक्ट जो प्रश्न फ्रेम होता है वो यही है कि आपका लिखा रहेगा Johansen Pure Line Theory, तो आपको उसके ऊपर जितना जो कंटेंट है अभी डिस्कस करेंगे उसको आपको पूरा लिख देना है। बहुत ईजी है। और let's try to understand this part. Again this is a very important topic अगर आप agriculture optional की बात करते हैं, so this is again a very important topic, तो बहुत ध्यान से समझना है। नोट्स जो है वो आप प्रिपेयर कर सकते हो। सो let's start. देखो यहाँ पे क्या है, प्योर लाइन थ्योरी है, तो यहाँ पे पहला तो जो कंसेप्ट है you need to understand what basically is pure line, फिर what basically is progeny, what basically self fertilized and what basically is homozygous. देखो ये जो सब्जेक्ट्स होते हैं इनमें अगर आपको uh, थोड़ा जो टर्म्स हैं अगर उनका क्लैरिटी है, बेसिक क्लैरिटी है, तो चीज़ें बहुत आसान हो जाती है समझने में, ठीक है। So first let's try to understand what is homozygous. देखो दो टर्म्स होते हैं, एक हम कहते हैं homozygous and the other that the term that we use we call it as heterozygous. So what is the basic difference between homozygous and heterozygous? जैसे कोई भी, जैसे पिछला भी सेशन हम लोग, आ, हम लोगों ने डिस्कस किया था, तो उसमें जैसे मान लो कोई भी जो एलील्स हैं, फॉर एग्जांपल अगर जो एलील्स हैं, जैसे कोई भी एक जीन है उसका जीन का अल्टरनेटिव फॉर्म क्या होगा, तो ये जीन ए है और इसके साथ जो इसका प्रेजेंस है, we can say same सी जो जीन है वो प्रेजेंट है, मतलब either it can be capital A capital A और we can say small a small a. So ये जो कंडीशन होगी it means अगर ये जीन दूसरे फॉर एग्जांपल एक जो क्रॉसिंग होती है पेरेंट्स के बीच में, जो क्रॉसिंग है दो पेरेंट प्लांट्स के बीच में क्रॉसिंग हुई और फिर आपका एफ वन जनरेशन का प्लांट आया। अब क्या है, ध्यान से समझना कि ये जो एफ वन जनरेशन का प्लांट आएगा इसमें क्या है, if this same gene makeup is there, मतलब दोनों में जो जीन प्रेजेंट है ए ए है, दोनों में जीन प्रेजेंट है, मतलब सेम सी जीन प्रेजेंट है, तो यहाँ पे what will happen कि this gene will be represented only. तो यहाँ पे जैसे जो जीन है ए बी होगा, या फिर we can say कि यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे, uh, we can say कि यहाँ पे क्या है सेम सी जीन है, इसका जो अल्टरनेटिव फॉर्म है वो सेम सा है। सो ये जो कंडीशन है इसको हम कहते हैं homozygous, there is no variation.
हेट्रोजाइगस में क्या है, एक डोमिनेंट फॉर्म है, एक स्मॉल फॉर्म है, it means capital A small A, तो we call this as heterozygous. ठीक है, ये कंडीशन हम क्या कहते हैं, हेट्रोजाइगस। तो यहाँ पे अगर ये अपने आप को एक्सप्रेस कर पाता है, जैसे कैपिटल ए अपने आप को एक्सप्रेस कर दे या स्मॉल ए अपने आप को एक्सप्रेस कर दे, तो वहाँ पे जो डिफरेंस है वो देखने को मिलेगा। आ, ठीक है, the difference will be there. तो यहाँ जो कंडीशंस होती है we call this as heterozygous. तो यहाँ पे दो चीज़ें हैं, होमोजाइगस, तो आपको याद रखना है capital A small A small A, it means same gene present है, तो this is a condition of a homozygous. अगर कैपिटल ए स्मॉल ए तो this is a condition of a heterozygous. तो होमोजाइगस क्या है, तो a pure line is the progeny of a single self fertilized homozygous plant. अब होमोजाइगस आपने समझ लिया। अब इस प्लांट को देखो, ये फ्लावर है, ठीक है, फ्लावर में ये जो पार्ट होता है इसको हम कहते हैं स्टिग्मा, ठीक है, ये पार्ट होता है स्टिग्मा, या आप कह दो कि ये फीमेल पार्ट है, ठीक है। और इसी तरीके से आपके प्रेजेंट होते हैं what we call them as anther, ठीक है, यहाँ पे आप दिख रहे हो ये एंथर होता है। तो एंथर में क्या प्रेजेंट होता है, पॉलन। ये आपका क्या है, मेल पार्ट है। तो ये क्या है कि अगर यहाँ से पॉलन आके इसमें गिरता है, ठीक है, यहाँ से जो पॉलन है आके इसमें गिरेगा तो इसको क्या बोलेंगे, धीरे धीरे, अ, सर्टेन प्रोसेस होगा, वो ओवेरी में जाएगा, फिर ओव्यूल का फॉर्मेशन होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। तो यहाँ पे क्या है कि देखो सेम प्लांट का एंथर, सेम प्लांट का, आ, जो है आपका स्टिग्मा या ओव्यूल इस्तेमाल हो रहा है, सेम प्लांट का पॉलन, सेम प्लांट का ओव्यूल, इनका फर्टिलाइजेशन हो रहा है। So we will call this as self fertilization. तो सेम सा प्लांट है, जैसे सेम सा प्लांट है तो सेम सा प्लांट है तो दूसरा जो जनरेशन का प्लांट बनेगा वो भी सेम सा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, इसको हम क्या कहते हैं, सेल्फ फर्टिलाइजेशन। अगर दूसरे प्लांट का फ्लावर दूसरा फ्लावर हो, उनके बीच में फर्टिलाइजेशन हो, so we will call it as a, we will call it as a, हम क्या कहेंगे उसको, we will call it as a, uh, cross pollination. तो यहाँ पे क्या है, प्रोजेनी का मतलब क्या है, जैसे जो, अ, जैसे ये दोनों की क्रॉसिंग हुई तो ये एफ वन जनरेशन फॉर्मेशन हुआ, तो आप ये कह सकते हो प्रोजेनी टेक्निकल टर्म जो बच्चा है, अब आप इन सब प्लांट, अ, दो पेरेंट प्लांट के बीच में क्रॉसिंग होके जो, अ, नया प्लांट आपका बन रहा है वो उसका प्रोजेनी होगा, ठीक है। तो ये है। तो अब प्योर लाइन, प्योर लाइन में क्या है, देखो इस प्योर लाइन में क्या है, होमोजाइगस, होमोजाइगस में क्या है, दोनों जीन सेम्स हैं, फिर सेल्फ फर्टिलाइजेशन है, तो यहाँ पे क्या है, वेरिएशन के चांसेस भी नहीं है। तो यहाँ पे क्या है, pure line is the progeny of a single self fertilized homozygous plant. ये जो डेफिनेशन है, इस डेफिनेशन को आपको याद रखना है। ये जो कंसेप्ट है प्योर लाइन का, ये जोहानसन ने जो है उन्होंने जो स्टडी की थी बीन्स के ऊपर, डिपेंडिंग अपॉन जो साइज़ है उनकी, उनको, अ, अलग से जो स्टडी किया था, अ, है ना, जी बीन्स के ऊपर जो स्टडी की थी, उस बेसिस पर इन्होंने एक कंसेप्ट दिया प्योर लाइन। अब देखो इसको ऐसे समझो, इसको, अ, आप इस तरीके से, अ, समझो, फॉर एग्जांपल कि जैसे अगर आप किसी एक, सपोज करो एक बर्गर शॉप में जाते हो, ठीक है, जब आप बर्गर शॉप में जाते हो, आप मैकडी का बर्गर, आपने आलू टिक्की ऑर्डर किया, तो जब आप, आप, आप आलू टिक्की ऑर्डर करो या आज से दो महीने बाद कोई और आलू टिक्की ऑर्डर करे, उसका टेस्ट, उसका शेप, उसका साइज, उसका रेट सब कुछ सेम होगा, उसमें कोई वेरिएशन नहीं होगा, कोई भी चेंजेस आपके नहीं होंगे। तो क्या होता है कि जो प्लांट्स होते हैं, उन प्लांट, सर्टेन प्लांट्स क्या हैं, उनमें जो ट्रेट होंगे वो सारे के सारे सेम होंगे, चाहे वो साइज हो, शेप हो, आ, दूसरे जो ट्रेट होते हैं, सब कुछ सेम होता है, जेनेटिक लेवल पे चेंज सेम होता है। क्यों होते हैं? Because वो होमोजाइगस होते हैं और सेल्फ फर्टिलाइजेशन होता है। तो ये जो प्लांट्स हैं, ये जो ऐसे प्लांट्स हैं, इन्हीं को हम क्या कहते हैं, we call them as a pure line. उनको हम क्या कहते हैं, pure line. So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. तो यहाँ पे देखो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है प्योर लाइंस के, सारे के सारे प्लांट्स उनका सेम जीनोटाइप होता है। जीनोटाइप का मतलब क्या होता है, जो जेनेटिक मेकअप हो। दो टर्म्स होते हैं, एक हम कहते हैं फिनोटाइप, एक जो है हम कहते हैं जीनोटाइप। फिनोटाइप का मतलब जैसे अगर कोई फ्लावर है, कोई प्लांट का फ्लावर है, उसका कलर वायलेट है, उसका कलर रेड है, तो वो क्या है, इट इज़ अ फिनोटाइप, जो उसका फिजिकल फीचर है। जीनोटाइप का मतलब जीन, जीन प्रेजेंट है। तो जीनोटाइप कैसे होगा, या तो वो होमोजाइगस होगा या तो वो हेट्रोजाइगस होगा, मतलब सेम सी जीन प्रेजेंट होंगी या जीन्स के प्रेजेंस में थोड़ा वेरिएशन होगा। तो यहाँ पे क्या है, जितने भी प्लांट्स हैं उनका जीनोटाइप सेम होगा, तभी वो प्योर लाइन कंसीडर। जैसे कहते हैं ना, ये पूरे तरीके से प्योर है, ये जो है पूरा प्योर घी है। प्योर घी का मतलब क्या है, कुछ उसमें बाहरी चीज प्रेजेंट नहीं, इसलिए तो प्योर शब्द हम इस्तेमाल करते हैं। That is the reason we are using this word pure. So similarly when you talk about the plant, these plant have the same genotype. If they have the same genotype, there is a possibility, if If there is same genotype, there is a possibility they will have the same phenotype, मतलब physical appearance, physical feature will also be the same. So this is the basic feature of the characteristics of the pure lines. The variation, अगर कोई वेरिएशन होता है, अगर कोई वेरिएशन होता है तो वो क्या होगा, वो एनवायरमेंटल होगा, बाहरी जो आ, कुछ चीज़ें हैं उस वजह से कोई वेरिएशन आपका हो सकता है कि फ्लावर थोड़ा छोटा हो गया, प्लांट की हाइट थोड़ी छोटी हो गई, क्यों? क्योंकि उसमें उसको सही से पानी नहीं मिल पाया। तो जो भी अगर वेरिएशन है, that variation will be either due to environmental और we can say जो वेरिएशन है, जो वेरिएशन है वो एनवायरनमेंट की वजह से होगा, और जो वेरिएशन है it is non heritable. Non heritable का मतलब क्या होता है कि इसको आप एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये थोड़ा सा, अब जैसे आप में से कई लोगों ने इसको कभी पहले नहीं पढ़ा होगा, तो ये जीनोटाइप फिनोटाइप जो शब्द हैं इनमें से ये बहुत टेक्निकल चीज़ें हैं इन द सेंस, तो डाउट हो रहा होगा, लेकिन अगर आप, अगर आप ध्यान से थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे, थोड़ा बहुत भी आइडिया होगा, तो ऑफकोर्स आप इस चीज़ को समझ पाएंगे। देखो, pure lines become genetically variable.
अब देखो इस चीज़ को समझना है। पहली चीज़ तो ये है कि जेनेटिक लेवल पे है ना, जैसे हमारे शरीर में सेल है, सेल में न्यूक्लियस है, क्रोमोसोम है, है ना, उसमें डीएनए है, फिर जीन है। तो यहाँ पे क्या है, जो जीनोटाइप है वो सेम होगा, और अगर वेरिएशन होता भी है, if there is a variation, अगर वेरिएशन भी है, if there is a variation, ठीक है, अगर वेरिएशन होता है तो वो कई फैक्टर्स है, जैसे जेनेटिक लेवल पे सडन चेंजेस हो जाना, म्यूटेशन हो जाना, हाइब्रिडाइजेशन हो जाना, दूसरे जीन के साथ कंबाइन हो जाना, या कुछ मैकेनिकल मिक्सचर, मतलब कुछ प्लांट्स लिए आपने गलती से दूसरे के साथ उसको मिक्स कर दिया, फिर उसको फील्ड में ग्रो कर दिया, तो वहाँ पे देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि ऐसा कोई वेरिएशन हो सकता है। तो these are the basic characteristics of pure line. अब देखो प्योर लाइन जो सिलेक्शन की अगर आप बात करो तो आप कैसे सिलेक्शन कैरी आउट करते हो। सिलेक्शन कैसे, सिलेक्शन शब्द का मतलब क्या है कि जो पॉपुलेशन ऑफ प्लांट्स हैं, ठीक है, प्लांट्स की जो पॉपुलेशन है, ये प्लांट्स हैं, you have many plants and out of these plants you are selecting few plants with desired characteristics. इसको हम क्या कहते हैं, we call it as selection. So we have understood about pure line, what basically is pure line हमने समझ लिया। प्योर लाइन में क्या हमने, what we understood that the plant is homozygous, it means there is, uh, there is no genetic variation is there. Okay, so the plant is homozygous, ठीक है। When you talk about the pure line, so we say that this plant is homozygous and at the same point of time there is a similarity, um, in terms of genotype and there is no variation. Variation नहीं आपका होता है। अगर वेरिएशन होता है so that variation may be due to the environmental factor and there is no heritability, और the variation if it occurs due to the environment factor, that there is a very less chance that, uh, it will be inherited or it will be trans-, transferred to the next generation. So when you are selecting the pure lines, यहाँ पे pure line selection का मतलब है it means the process and the procedure which you are using to select the plant, the pure line, uh, category plants. So when you talk about this word selection, selection means you are selecting few plants, आप कुछ प्लांट्स को सेलेक्ट कर रहे हो with a certain trait out of a population of plant. बहुत सारे प्लांट्स हैं, उन प्लांट्स के बीच में से आप कुछ प्लांट्स को सेलेक्ट कर रहे हो जिनके सर्टेन ट्रेट्स हैं, तो इसको क्या कहते हैं, we call them as selection. और अगर आप एक जैसे प्लांट्स, मतलब वी आर सेइंग अगर आप प्योर लाइन प्लांट्स को सेलेक्ट करोगे we will call it as a pure line selection. तो पहली चीज क्या है, large number of plants are selected from a self pollinated crop. अगर pure line selection if you talk about, तो बहुत सारे जो प्लांट्स हम सेलेक्ट करते हैं they are self pollinated. We have discussed about what is self pollination. So self pollination में क्या होगा, there is a huge possibility of homozygosity. It means variation के जो चांसेस हैं, there will be no variation और very little little variation, and that variation may be due to the environmental factor which is again we can say that is less, uh, it is not, uh, heritable.
Selected plants are harvested individually. So what you did, uh, you just, uh, selected the plants जो self pollinated crops हैं, self pollinated plants हैं, आपने उसको select किया। Select करने के बाद आपने क्या किया, उनको harvest किया। Harvest का मतलब हुआ आपने उन plants को लिया और आपने उनको अलग से जो है grow किया। Grow के बाद उनके जो बीज हैं वो आपने मतलब, अ, लिए, अ, इंडिविजुअली और दोबारा से जो है आपने ग्रो किया। Selected individual plants are grown in individual rows, एक इंडिविजुअल ग्रो में उसको ग्रो किया जिससे कि क्रॉस पॉलिनेशन, दूसरे जो प्लांट के फ्लावर्स उसका जो पॉलिनेशन है ना हो पाए, तो आपने एक ही रो में उनको ग्रो किया और उसमें से जो बेस्ट प्रोजेनी होगी उसको आपने सेलेक्ट किया, फिर उसको ग्रो किया। इस तरीके का जो प्रोसेस है इसको क्या हम कहते हैं, we call it as pure line selection, we call it as pure line selection. So characteristics क्या है, जेनोटिपिकली ये सेम है, वेरिएशन है तो वो एनवायरनमेंट की वजह से है और वो वेरिएशन क्या है, it is not, uh, heritable. So क्या किया आपने पहले, जो what you did कि आपने सेल्फ पॉलिनेटेड जो प्लांट्स हैं उनको, uh, सेलेक्ट किया इंडिविजुअली, फिर आपने क्या किया, उनको सिलेक्शन के बाद हार्वेस्ट किया, मतलब आपने ग्रो किया। ग्रो कैसे किया, रो के फॉर्म में ऐसे ग्रो किया जिससे क्रॉस पॉलिनेशन अवॉइड करें। फिर बेस्ट प्रोजेनी को आपने सेलेक्ट किया, फिर उसको क्या किया, दोबारा से ग्रो किया। अब जब ग्रो करोगे ऐसे ही करके तो आपको एक जैसे, अ, जो प्लांट है जिनके एक से ट्रेट हों उनको आप सेलेक्ट कर पाओगे। जैसे अगर आप राइस कंज्यूम करते हो तो आप क्या करते हो, दुकान में जाओगे तो अच्छे राइस क्वालिटी का देखते हो, उसमें what you see कि the shape, size in different terms, all, all the traits of that rice actually, uh, we can say are same, same से एक जैसे राइस लगते हैं। ऐसे ही आप जो प्लांट के जिस भी ट्रेट के लिए आप सेलेक्ट कर रहे हो उस ट्रेट को देखोगे और देखोगे कि इसमें एकदम सब कुछ सेम है, ठीक है, we call it as a pure line, ठीक है, we call it as a pure line. और उसी, अ, प्योर लाइन को वी, अ, वी कंटिन्यू, है ना, we continue, uh, we actually continue to harvest it. हम लोग हार्वेस्ट करते रहते हैं जब तक हम डिजायर्ड ट्रेट के प्लांट को नहीं ले लेते। और एक बार जब ये ग्रो कर जाता है, so after that what you do is कि आप उस प्लांट को ग्रो करके और फिर उसी, फिर उसको सर्टिफाई करके और उसी प्लांट को यूज़ करते हैं। तो प्योर लाइन अगर, अगर वेरिएबिलिटी है भी तो it is mainly because of the hybridization, mutation and mechanical mixture. Mixture. Advantage क्या है? एडवांटेज ये है कि जो ओरिजिनल वैरायटी है, ओरिजिनल जो वैरायटी है, that original variety can be improved. Original variety कोई एक वैरायटी है and that variety is good in the sense कि वो वैरायटी बहुत अच्छी है, है ना, राइस है, राइस बहुत अच्छा है। अब क्या उसको और इंप्रूव करना है, तो what you will do, you will do self pollination. And after self pollination, जब आप सेल्फ पॉलिनेशन करोगे उसके बाद आप उसको इंडिविजुअली हार्वेस्ट करोगे। After you have done individually, uh, After you have carried out individual harvesting, उसके बाद आप एक, अ, धीरे धीरे जो ट्रेट्स इंप्रूव करते हुए you will try to improve the original variety. फिर उसके बाद क्या है, एक से लगेंगे क्योंकि जीनोटाइप सेम है, phenotype will also be same और एक्सट्रीमली यूनिफॉर्म अपीयरेंस रहेगा, यूनिफॉर्मिटी will be, uh, there. और जब यूनिफॉर्मिटी रहेगी, it is again very important that the seed certification again will be easy. अभी जैसे आपने केस देखा होगा कि जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी, अ, बीज अगर इस्तेमाल किए जाते हैं, इन सीड्स का इस्तेमाल करके आप क्रॉप ग्रो को ग्रो करते हो, तो this there is a process of seed certification. तो ये जो सीड सर्टिफिकेशन है, दैट सर्टिफिकेशन, अ, जब किया जाता है, जैसे मान लो कभी भी जैसे कोई गाड़ी है, कोई कार है, उसको आपको अप्रूव करना, मतलब उसके सारे मेजर्स देखे जाते हैं ना कि इसमें, अ, सारे फीचर्स हैं कि नहीं, अ, अगर कोई एक्सीडेंट होता है तो कैसा इसमें सेफ्टी फीचर्स के, तो उसके बाद फिर उसको सर्टिफाई किया जाता है। या किसी भी, अ, प्रोडक्ट को देखोगे तो उसमें I S I mark ऐसा आपका रहता है। इसी तरीके से जो सीड है जो मार्केट में आते हैं उनका सर्टिफिकेशन होता है। सो, जब ये प्योर लाइन होता है, प्योर लाइन में ज़्यादा वेरिएशन तो नहीं है, so it is again very easy to certify these seeds. Disadvantage क्या है, it does not have wide adaptability, क्योंकि सेम से हैं, जीनोटिपिकली सेम होते हैं। अगर कोई भी बाहरी कुछ बदलाव हो जाए, एक्सट्रीम सिचुएशन आ जाए, तो these plants will not be able to adapt themselves. तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। जो टाइम, अ, रिक्वायर्ड है इसको डेवलप करने का वो भी बहुत है, क्योंकि धीरे धीरे आपको पहले, अब इसमें ऐसा नहीं जैसे आपने एक को ग्रो किया, फिर उसमें कुछ को सिलेक्ट किया, फिर दोबारा उसको ग्रो किया। मान लो कई क्रॉप्स हैं, you have selected few crops, फिर नेक्स्ट सीजन में you have grown those crop, फिर उसमें से किसी को सेलेक्ट किया, फिर उसको ग्रो किया, फिर उनमें से कुछ को सेलेक्ट किया, फिर ग्रो किया। इस तरीके से प्रोसेस आपका सालों साल चलता रहता है। So it takes a lot of time. उसके बाद क्या है कि genetic variability present in the base population, only the improvement is made, and if there is no genetic variability improvement can not be made. तो इट सिंपली मीन्स कि genetic variability has to be there. If you talk about the, uh, improvement, तो यहाँ पे क्या है, first we are seeing pure line पूरे तरीके से there is no genetic variation. तो without genetic variation there is a very less possibility कि वहाँ पे इंप्रूवमेंट आप कर सकते हो। तो ये एक बहुत चैलेंज भी बन जाता है कि if you are, if you are thinking that we will try to improve the original variety, original variety को हम इंप्रूव करेंगे, and if there is no genetic variability, अगर कोई जेनेटिक वेरिएबिलिटी नहीं तो again it will be very difficult, ये बहुत ही आपका डिफिकल्ट होगा to ensure, uh, uh, improvement of the original variety. तो ये कुछ पॉइंट्स हैं आपको ध्यान में रखना। ये देखो पूरा का पूरे टॉपिक्स आपके कवर होगा। अब डायरेक्ट प्रश्न कैसे आते हैं, द टाइप ऑफ क्वेश्चंस, वो डायरेक्ट लिखेंगे Johansen Pure Line Theory, यही सब एक्सप्लेन कर देना, यही सारा पूरा लिख के आ जाना है, नंबर आपको पूरे जो है वो मिल जाएंगे। सो, आप agriculture optional के लिए मुझसे जुड़ सकते हैं Unacademy के अंदर। आज लास्ट डे है, सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर है बेनिफिट का। कोड यूज़ करो SPLIVE, Unacademy में जाना है, कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेना है, बारह बजे तक आपका सब्सक्रिप्शन है, तो इसमें आप जुड़ सकते हैं। इसमें आप यही ऑप्शनल नहीं, दूसरे ऑप्शनल, ये जो अमाउंट देख रहे हो ये agriculture optional का फीस नहीं, सारे एजुकेटर्स के सारे कोर्सेज, सारे optional, test series, booklet, everything is included. जितनी बार चाहो देखो, LIVE क्लास Recorded class, everything is available इसमें। मतलब आपकी पूरी UPSC की प्रिपरेशन इंक्लूडिंग टेस्ट सीरीज, जो बुकलेट्स आपकी बहुत सारी मिलेंगी, 20 बुकलेट्स रहेंगी। और अभी ये जो ऑफर चल रहा है उसका आखिरी दिन है 17 November. Use this code SPLIVE और आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बैच कोर्सेज भी आप सारे कर सकते हैं। और अभी Unacademy Champion's Conclave का हिस्सा आप जरूर से बने, ये 20 से लेकर 22 तारीख तक है। So toppers, educators and bureaucrats है ना, उनके साथ आप इंटरेक्ट कर सकते हैं, उनसे काफ़ी चीज़ें सीख सकते हैं। जो इस साल के टॉपर्स भी हैं, जो एक्स ब्यूरोक्रेट्स भी हैं आप कह सकते हैं, और एजुकेटर्स भी हैं, उनके साथ आप इंटरेक्ट कर सकते हैं। और इस कॉन्क्लेव का हिस्सा ज़रूर से बने। नीचे आपको लिंक दिया हुआ है, उस लिंक में जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं और अपने आप को एनरोल कर सकते हैं। ये फ्री है, ठीक है। तो ये सारे हैं आज के, ये आज का टॉपिक है। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you everyone and let's crack it. Like button आप जरूर से प्रेस करें।